इस वर्ष सोयाबीन के सीजन की लेट शुरुआत हुई। दरअसल अक्टूबर माह के अंतिम सप्ताह में अब जाकर कृषि उपज मंडियों में सोयाबीन की आवक में बढ़ोतरी हुई है। इधर दीपावली का त्योहार भी निकट आ चुका है, वहीं किसान साथी रबी सीजन के लिए खेती किसानी के कार्य में व्यस्त हो गए हैं। रबी सीजन के लिए खाद बीज की व्यवस्था एवं खेत की हंकाई जुताई की जा रही है। यही कारण है कि इन दिनों सोयाबीन कृषि उपज मंडियों में सोयाबीन की आवक में बढ़ोतरी हुई है। सोयाबीन की सरकारी खरीदी 25 अक्टूबर से शुरू होगी जो 31 दिसंबर तक चलेगी। खरीदी शुरू होने के पहले एवं दीपावली के ठीक पहले सोयाबीन के भाव में गिरावट देखने को मिली है। माना जा रहा है कि सोया प्लांट संचालकों ने सोयाबीन के भाव में गिरावट की है। इसके अलावा मंडी में अच्छी क्वालिटी का सोयाबीन स्टॉक वालों की खरीदी होने से अच्छे भाव में बिक रहा है। साथ ही दीपावली नज़दीक होने से किसान कृषि उपज मंडियों में सोयाबीन बेचने अधिक पहुंच रहे हैं। वैसे देखा जाए तो इस बार मंडी में अच्छी क्वालिटी का सोयाबीन कम आ रहा है। खराब क्वालिटी, गीला अधिक आने से इसके भाव 3500 से 4000 रुपए के चल रहे हैं। स्टॉकिस्ट इस समय सोयाबीन अधिक खरीद रहे हैं, लेकिन तीन से चार किलो की सुखात आने से यह खरीदारों को महंगा ही पड़ रहा है। सोयाबीन टॉप क्वालिटी का 4808 से 4900 रुपए के भाव बिका। इधर एक बड़ी खबर यह भी है कि आगे सोयाबीन के भाव 6000 रुपए रहेंगे। इस संभावना पर लाखों रुपए इस व्यापार में इन्वेस्ट किए जा रहे हैं। सोयाबीन का कारोबार करने वाले जानकारों का कहना है कि ब्राजील में सोयाबीन की फसल फरवरी माह के दौरान पककर तैयार होगी। इसके पहले सोयाबीन के भाव में तेजी आने की संभावना अधिक है। दीपावली के पहले न्यूनतम समर्थन मूल्य पर सोयाबीन की खरीदी का श्री गणेश हो जाएगा। सोयाबीन की सरकारी खरीदी 25 अक्टूबर से शुरू होगी। न्यूनतम समर्थन मूल्य MSP पर सोयाबीन खरीदी की तैयारियां 31 दिसंबर तक चलेगी। इस बार सरकार ने टोकन सिस्टम लागू किया है ताकि किसान बिना समय गंवाए सीधे अपने टोकन के अनुसार खरीदी केंद्र पर जा सके। इसके साथ ही अगर जरूरत पड़ी तो अधिक केंद्र भी खोले जाएंगे। फिलहाल प्रदेश की प्रमुख कृषि उपज मंडियों इंदौर, उज्जैन, नीमच, मंदसौर एवं रतलाम में सोयाबीन की आवक 800 से 1000 बोरी तक की बनी हुई है। उम्मीद है कि दिवाली के बाद से मंडी में सोयाबीन की आवक बढ़ेगी। सोयाबीन की खरीदी दीपावली के पश्चात ही जोर पकड़ पाएगी। इसके पश्चात सोयाबीन के भाव में भी बढ़ोतरी होने की संभावना बन सकती है। Bureau report, market times TV.